नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है इंडिया न्यूज में। मैं हूं आपके साथ कशिश पांडे। बॉलीवुड एक्ट्रेस Parineeti Chopra शनिवार शाम को आम आदमी पार्टी से सांसद Raghav Chadha के साथ सगाई करने जा रही हैं। जी हां, कपल की एंगेजमेंट सेरेमनी दिल्ली के कपूरथला हाउस में हुई है और बहुत कम लोगों को पता है कि Parineeti Chopra को रानी मुखर्जी ने एक्टिंग की दुनिया में हाथ आजमाने की सलाह दी थी। इसके बाद Parineeti Chopra की किस्मत ऐसी बदली कि उन्होंने फिर कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। जी हां, Parineeti Chopra ने साल 2014 में करण जौहर के chat show coffee with Karan में शिरकत की थी। उस दौरान एक्ट्रेस ने बताया कि कैसे रानी मुखर्जी की एक सलाह ने उनकी किस्मत बदल दी थी। मालूम हो कि फिल्मों में आने से पहले Parineeti Chopra production house Yash Raj films के अकाउंट डिपार्टमेंट में काम किया करती थी। जी हां, शो में Parineeti Chopra ने कहा, एक दिन मैं सब कुछ बदल गया था। मुझे याद है कि मैं रानी मुखर्जी के लिए बतौर मैनेजर काम कर रही थी क्योंकि उनकी मैनेजर किसी एक्टर के लिए काम में बिजी थी। मैं रानी मुखर्जी के साथ बिग बॉस के सेट पर थी। उन्होंने मुझसे कहा कि तुम प्रियंका चोपड़ा की कजन हो, तुम एक्ट्रेस क्यों नहीं हो? मैंने कहा मैंने कहा कि नहीं मैम, मैं एक्ट्रेस नहीं बनना चाहती हूँ, लेकिन फिर उन्होंने कहा कि तुम एक अच्छी एक्ट्रेस बनोगी। दूसरे दिन परिणीति को फिल्म मेकर मनीष शर्मा ने कास्टिंग डायरेक्टर शानू शर्मा के घर भेजा। उन्होंने परिणीति का एक ऑडिशन क्लिप शूट किया जिसमें एक्ट्रेस ने करीना कपूर और शाहिद कपूर की फिल्म जब we met में का एक सीन जो है परफॉर्म किया था। वहीं Parineeti Chopra ने आगे बताया, मुझे लगा कि शानू शर्मा उस वीडियो को अपने कलेक्शन बैंक में रखेंगे। डेढ़ महीने बीत गए लेकिन शानू की तरफ से कोई भी रिप्लाई नहीं आया। इसके बाद मैंने यशराज फिल्म्स की जॉब छोड़ दी और फिर मैं एक्टिंग स्कूल की तलाश शुरू करने लग गई। जी हाँ, फिर एक दिन मनीष शर्मा ने मुझे यश राज के ऑफिस में बुलाया और कहा कि बधाई हो, तुम यशराज फिल्म्स प्रोडक्शन हाउस के साथ तीन फिल्म साइन करने जा रही हो। तो इसी तरह के एंटरटेनमेंट जगत की तमाम खबरों के लिए जुड़े रहिए इंडिया न्यूज के साथ।